Welcome to exam Tak. आज है 31 अक्टूबर और 31 अक्टूबर 2021 के सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस हम लोग इस वीडियो में करने वाले हैं। सबसे पहले तो आज सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती है। सभी को जो है वो जो है उनके कारण आज हम लोग जो है एक अखंड भारत है, उन्होंने बहुत बड़ा योगदान निभाया था। सो इस कारण से उनकी अगर बात की जयंती पर राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो ये आपको सभी को बधाई हो इसके लिए। अब स्टार्ट करते हैं आज 31 अक्टूबर के Current Affairs का वीडियो। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जरूर से देखिए, सबसे बेस्ट क्लास है इस टाइम स्लॉट पे, सबसे बेस्ट क्लास है। आरबीआई के नए गवर्नर कौन अपॉइंट हुए हैं या फिर वही एग्जिस्टिंग गवर्नर हैं। साथ में ऊर्जा क्षेत्र में जो है एक इंडेक्स आया जिसमें कौन सा स्टेट टॉप पर है। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलेगी। सो स्टार्ट करते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। हाल ही में भारतीय नौसेना का लड़ाकू जहाज तुशील जो है कहाँ से शामिल हुआ है? फ्रिगेट कहते हैं इसको इंग्लिश में, ठीक है ना। हाल ही में जो है भारतीय नौसेना का जो लड़ाकू जहाज होता है उसको कहते हैं फ्रिगेट। एंड ये फ्रिगेट जो है इसका नाम क्या तुशील है। ये कहाँ से शामिल किया है? ये क्या कलिनिनग्राड, कलिनिनग्राड कहाँ पर है? इंडिया में है क्या कोई ऐसी जगह? तो जी नहीं, ये जो है रशिया में है कलिनिनग्राड। एंड वहाँ से जो है इंडियन नेवी का ये लड़ाकू जहाज इंडियन नेवी में शामिल हुआ, इंडक्ट हुआ है। मतलब बहुत ही अजीब बात है ना। क्यों अजीब बात है मैं आपको बता दूं। भारत और रशिया ने चार फ्रिगेट बनाने का फैसला किया इस तरह के, जिसमें से दो बनेंगे रशिया में, दो बनेंगे टेक्नोलॉजी की सहायता से, मतलब रशियन टेक्नोलॉजी की सहायता से जो है दो बनेंगे इंडिया में। तो अब ये जो दो है ना, ये इनमें से ये पहला है तुशील, ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। एंड ये रशिया के Kaliningrad, Kaliningrad by the way अगर मैं आपको बता दूं, स्कैंडिनेवियन कंट्री के बीच में छोटा सा हिस्सा है, यूरोप में आता है, जो कि रशिया की मेनलैंड भूमि से अलग है। तो वहाँ पर जो है ये अभी भारतीय नौसेना में शामिल हुआ है। कलिनिनग्राड का नाम थोड़ा सा याद रखना। रशिया और भारत की सहायता से तुशील को बनाया गया है। ये कंप्लीट हो गया। अब ये जो है, ये बीच में जो मैडम है ये हैं रशिया में भारत की ब्रांड एम्बेसडर। अभी मैं आपको बताऊंगा इनके बारे में कुछ और भी डिटेल्स आप लोग देख सकते हैं। भारतीय नौसेना की सातवीं फ्रिगेट है, मतलब इस श्रेणी की ये जो है रशिया और भारत के बीच में चार बनेगी जिसकी पहली है, लेकिन भारतीय नौसेना में ऑलरेडी छः फ्रिगेट है पहले से, ये सातवीं फ्रिगेट है। जो कि अगर बात करें इसका क्लास कौन सी है, P eleven thirty five point six, ये याद रखने की जरूरत नहीं है। ये लॉन्च की गई कलिनिनग्राड रशिया से। शिप अगर बात किया फॉर्मली नाम दिया गया इसका तुशील जो है ये दिया गया दतला विद्या वर्मा। दतला विद्या वर्मा कौन है? अभी इस फोटो में आप लोग जो पहले वाले फोटो में देख रहे थे वो हैं जो कि हैं भारत की एम्बेसडर टू द रशिया.
एंड तुशील जो है ना, ये संस्कृत वर्ड है जिसका मतलब क्या होता है, शील्ड, एक ढाल जो होता है ना, प्रोटेक्टर, तो ये इसका नाम तुशील इस नाम पर ही रखा गया। थोड़ा सा आपको याद रखना। फ्रिगेट है, इंडियन नेवी में शामिल होगी। अच्छा, यहाँ पर जो है ना एक और बात है, रशिया प्लस यूक्रेन भी सहायता ले सकते हैं। रशिया प्लस यूक्रेन आपस में तो कभी नहीं बोलते, लेकिन इंडिया ने बड़ा ही दिमाग लगाकर यूक्रेन से लिया है इंजन इस फ्रिगेट के लिए कि आप जो है, क्योंकि यूक्रेन में आपको पता होगा पहले ये भी यूएसएसआर का पार्ट था, यहाँ पर जो है इंजन जो जो जहाज़ होते हैं उनके इंजन की जो टेक्नोलॉजी बहुत ही बेहतर है। यहाँ से इंजन लिया, फिर दिया इनको रशिया को कि अब इस इंजन की सहायता से आप ये फ्रिगेट का निर्माण करो। तो इस तरह से मेनली आपको रशिया याद रखना कि किसने निर्माण किया, तो रशिया ने किया है। अगर बात किया रशिया की, रशिया के बारे में थोड़ी सी डिटेल हम लोग जान लेते हैं, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। रशिया की कैपिटल क्या मिलेगी? रशिया की कैपिटल मिलेगी आपको मॉस्को। साथ में व्लादिमीर पुतिन जो है ना, ये हैं राष्ट्रपति प्रेजेंट टाइम में, एंड ये 2036 तक, मतलब लॉन्ग टाइम तक रहने वाले हैं। आप जब तक एग्जाम देंगे आपको इन्हीं का नाम याद रखना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड इसके अलावा अगर बात की जाए रशिया के, सॉरी, जो रशिया के बारे में याद और क्या याद रखना, रूबल है रशिया की करेंसी, ये भी आपको याद रखना। एंड ठीक है ना, रशिया का जो क्षेत्रफल है वो सबसे बड़ा है। रशिया एक ट्रांस कॉन्टिनेंटल कंट्री है जो कि अगर बात करें एशिया प्लस यूरोप दोनों में ही आता है। तो ये सब आपको याद रखना। रशिया के साथ कौन से युद्धाभ्यास होते हैं? इंद्र युद्धाभ्यास, इंदिरा अविंद्रा युद्धाभ्यास जो है ये रशिया के साथ होते हैं। ये आपको थोड़ा सा इंपॉर्टेंट याद रखना है। नेक्स्ट अगर बात करें सेकेंड क्वेश्चन की, हाल ही में आरबीआई के गवर्नर जन जो हैं शक्तिकांत दास, उनका कार्यकाल कितना बढ़ा दिया गया है? तो आरबीआई के जो गवर्नर हैं उनका कार्यकाल कितना बढ़ाया गया? पहले मैं आपको बता दूं वो दिसंबर 2018 से ही जो है इस पद पर बने हुए हैं, यानी कि अगर बात करें ऑलमोस्ट उनका जो है लगभग जो है तीन साल तक का कार्यकाल था शायद, एंड तीन साल तक के कार्यकाल के बाद अब वो जो है इस जो है अगले महीने वो रिटायर्ड होने वाले थे, तीन साल ख़त्म होने वाले थे। अभी उनका कार्यकाल और तीन साल बढ़ा दिया, यानी कि वो जो है दिसंबर 2024 तक उनका कार्यकाल बढ़ा दिया या फिर तीन वर्ष तक के लिए बढ़ा दिया। तो इनका नाम बहुत याद रखना, ये है आरबीआई के ट्वेंटी फिफ्थ गवर्नर जिनका कार्यकाल अब छः वर्ष कंप्लीट होगा 2024 के एंड तक। तो 2024 के एंड तक जो है यही रहने वाले हैं शक्तिकांत दास, इनका नाम मतलब प्रॉपर तरीके से आपको याद करना है। अगर बात की आरबीआई के, आरबीआई के बारे में आपको चार से पाँच इंपॉर्टेंट फैक्ट्स याद रखने हैं। Reserve Bank of India full form है, इसकी स्थापना कब हुई थी? 1934 के एक्ट के दौरान जो है 1935 में इसकी स्थापना हुई थी। तो 34 का तो एक्ट था और 35 में इसकी स्थापना हो गई थी। फिर यंग हिल्टन कमीशन के द्वारा, यंग हिल्टन कमीशन जो है इस कमीशन की सिफारिश पर इसकी स्थापना हुई थी। इसके पहले अगर बात करें गवर्नर कौन थे, तो ऑसबॉर्न स्मिथ। स्मिथ आपको याद रखना शॉर्ट में, ऑसबॉर्न स्मिथ जो हैं ये एक अंग्रेज थे एंड ये बने थे आरबीआई के पहले गवर्नर, ठीक है ना। उसके बाद आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर कौन बने थे, तो ये बने थे C D Deshmukh. C D Deshmukh का नाम याद रखना है, ये आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर बने थे सी डी देशमुख। साथ में उनके बाद जो है अगर बात किया तो 25वें गवर्नर कौन, अभी शक्तिकांत दास है। 16वें गवर्नर कौन थे, मनमोहन सिंह जी थे, जो कि भारत के प्रधानमंत्री भी बाद में बने। तो ये थोड़ा सा आपको आरबीआई के बारे में याद रखना है। आरबीआई के हेडक्वार्टर्स कहाँ मिलेंगे, तो मुंबई में हेडक्वार्टर्स मिलेंगे, लेकिन स्थापना जब 1935 में हुई थी तो कोलकाता में ही हुई थी। उसके बाद इसके हेडक्वार्टर्स को शिफ्ट कर दिया टू द मुंबई. तो ये आपको याद रखना। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, जी ट्वेंटी का समिट होने वाला ये पिछले साल की इमेज है। 20 दुनिया के सबसे पावरफुल लीडर, जिसमें आपको नरेंद्र मोदी मिलेंगे, सऊदी अरब उस समय अध्यक्ष था, डोनाल्ड ट्रंप थे उस समय, शिंजो आबे थे उस समय, व्लादिमीर पुतिन, शी जिनपिंग, सभी बड़े नेता। इस बार हालांकि बहुत सारे नेता बंद बदल चुके हैं। यहाँ पर जो बाइडेन मिलेंगे आपको, जापान के भी ये नहीं मिलेंगे, रशिया वगैरह के यही मिलेंगे। तो ये जो है इस बार रोम इटली में हो रहा है शिखर सम्मेलन के बारे में, जी ट्वेंटी के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन ये वीडियो जरूर देखना। कहाँ पर आएगा, ये आएगा exam tak 2.0 पर, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, सब्सक्राइब कर लेना अभी वीडियो के बाद में, और 10-11 बजे जब भी वीडियो आए जरूर से देख लेना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन की। हाल ही में जारी स्टेट एनर्जी एफिशिएंसी इंडेक्स 2020 में टॉप पर कौन रहा है? तो स्टेट की जो एनर्जी है उसकी एफिशिएंसी को लेकर जो उन्होंने कितना काम किया है, इन सबको लेकर इंडेक्स जारी हुआ है। एंड इसमें टॉप पर कौन सा स्टेट रहा है अभी मैं आपको बता दूं, तो टॉप पे स्टेट रहा है कर्नाटका, ठीक है ना। यहाँ पर जो है ऑप्शन में ही नहीं है, तो कर्नाटका जो स्टेट है ये टॉप पे है, आपको याद रखना है। अच्छा, कर्नाटका के बाद में कौन है, बाद में सेकंड नंबर पर है राजस्थान, सो ये भी याद रखना, सेकंड नंबर पर राजस्थान है, थर्ड पर मिलेगा हरियाणा। राजस्थान ने सबसे ज़्यादा इसमें अगर बात की जाए इंप्रूवमेंट किया है। पिछले साल राजस्थान का स्कोर था 18, सिर्फ 18, इस बार 61 हो चुका है, तो ये बहुत ही ज़बरदस्त है। इसमें चार अलग-अलग कैटेगरी बनी हुई है, एक तो 0 से 30 के बीच में जिनका नंबर आएगा, उसके बाद 30 से 50, एंड उसके बाद अगर बात की जाए तो 50 से 60 के बीच में, एंड फिर है 61 से 100 के बीच में। तो 61 से 100 के बीच में सिर्फ दो हैं, कर्नाटका एंड राजस्थान, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आप लोग देख लीजिएगा। एंड ये इंडेक्स जारी किसने किया है, तो ये जारी किया है अगर बात करें मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इन्होंने, ठीक है ना। तो केंद्रीय विद्युत मंत्रालय ने इनको जारी किया है। एंड केंद्रीय विद्युत मंत्री कौन है प्रेजेंट टाइम में, आर के सिंह है, तो उन्होंने उनके मंत्रालय ने ये जारी किया है, आपको याद रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट। यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे टॉप की लिस्ट है, कर्नाटका का स्कोर 70 रहा है, तो थोड़ा सा कर्नाटका का स्कोर 70 एंड राजस्थान का 61, ये दो जरूर से याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट, जिसमें राजस्थान ने सबसे ज़्यादा इंप्रूवमेंट की है। इसका मेन कारण है राजस्थान ने रिन्यूएबल एनर्जी में बहुत ज़्यादा फोकस किया है। उन्होंने 2019 में जो है बहुत सारी पॉलिसी लाई थी, जिसी कारण, उसी के कारण से जो है solar energy and wind energy के कारण जो है यहाँ पर बहुत ज़्यादा तरक्की हुई है राजस्थान में। तो ये थोड़ा सा आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट है फोर्थ क्वेश्चन, हाल ही में किस देश के सुनाओ त्यूबोई का निधन हो गया? तो ये जो है इनका नाम है सुनाओ त्यूबोई, इनका निधन हो गया। ये जापान के थे। हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है? ठीक है निधन हो गया ओके, बट ये इंपॉर्टेंट इसीलिए है क्योंकि ये वर्ल्ड लेवल पर चर्चा में है। ये जो है हिरोशिमा परमाणु जब अटैक हुआ था तो ये हिरोशिमा में थे एंड ये जीवित बचे थे। जी हाँ बिल्कुल, जब बराक ओबामा राष्ट्रपति थे अमेरिका के आज से 10 साल पहले, वो गए थे जापान हिरोशिमा, तब भी इनसे मिले थे बराक ओबामा एंड इनका हाल ही में 96 की एज में डेथ हो गई है। सो इसलिए ये थोड़ा सा चर्चा में है ये इनका नाम, इसलिए आपको थोड़ा सा याद रखना है। ये आप लोग देख पाएंगे इनका फोटो आई है सुनाओ त्यूबई, तो इनका नाम थोड़ा सा याद रखना। हिरोशिमा कब हुआ था? सात अगस्त को, छः अगस्त को तो हुआ ना, छः अगस्त 1945 को हुआ था एंड फिर 9 अगस्त को हुआ था नागासाकी। तो हिरोशिमा एंड नागासाकी दोनों का आपको याद रखना। लिटिल बॉम्ब एंड एक का और कुछ नाम था फैटमैन, इन दोनों बॉम्ब का जो है यूज किया गया था यूएस द्वारा सेकंड वर्ल्ड वॉर के दौरान। उसके बाद सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म भी हो गया था। नेक्स्ट है सिक्स क्वेश्चन, भारतीय तटरक्षक बल यानी कि इंडियन कोस्ट गार्ड में किस जहाज को इंडक्ट किया है, किस जहाज को शामिल किया है? ये आईसीजीएस सार्थक को शामिल किया है। Indian coast guard ship Sarthak को गोवा शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा इसका निर्माण किया गया है एंड इसमें 70% जो है स्वदेशी रूप से इसका निर्माण हुआ है। तो आत्मनिर्भर भारत की ओर भी एक बड़ा कदम है और सार्थक जो है भारतीय तटरक्षक बल के पास में ऐसे और भी जहाज़ों की बहुत सारी ज़रूरत है, तो इसी के तहत ये इसको भी शामिल किया है इंडियन कोस्ट गार्ड में। आईसीजीएस का क्या मतलब है? इंडियन कोस्ट गार्ड शिप, ठीक है ना। तो इस तरह का इसका नाम रखा गया सार्थक, ये आपको थोड़ा सा याद रखना है। इसको अभी कोस्ट गार्ड में ऑफिशियल रूप से शामिल किया गया है। ये जो है अरेबियन सी में स्पेशली पोरबंदर के आसपास में जो है हमेशा से तैयार रहेगा। इंडियन कोस्ट गार्ड क्या करता है? भारत की जो समुद्री सीमा ना उसके लिए जो है हमेशा से पेट्रोलिंग का काम करते हैं इंडियन कोस्ट गार्ड। जिस तरह से बीएसएफ, सिंपल भाषा में समझाता हूँ, बीएसएफ जो है पाकिस्तान प्लस बांग्लादेश की जो है पेट्रोलिंग करता है बॉर्डर की, आर्मी हमेशा से पेट्रोलिंग नहीं करती है। तो उसी तरह से कोस्ट गार्ड जो है ना ये पेट्रोलिंग करती है, नेवी हमेशा पेट्रोलिंग नहीं करती है। तो ये थोड़ा सा डिफरेंस है। अब इंडियन कोस्ट गार्ड के बारे में जान लीजिए, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंडियन कोस्ट गार्ड की स्थापना कब हुई थी? तो ये 1978 के आसपास में हुई है। एक फरवरी को मनाया जाता है इंडियन कोस्ट गार्ड का डे, फर्स्ट ऑफ फरवरी, ये याद रखना। एंड के नटराजन जो है प्रेजेंट टाइम में इसके महानिदेशक हैं के नटराजन, ये रक्षा मंत्रालय के अधीन ही आता है कोस्ट गार्ड, सो ये आपको याद रखना। एंड के नटराजन जो है ये इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं। इंडियन कोस्ट गार्ड की एकेडमी मंगलुरु में खोली गई थी हाल ही में, तो मंगलुरु कर्नाटका में इसकी एकेडमी भी खोली गई इंडियन कोस्ट गार्ड की। ये आपको थोड़ा सा याद रखना है इसके बारे में, इंडियन कोस्ट गार्ड के बारे में। अब नेक्स्ट अगर बात की जाए ये आप लोग देख पाएंगे, ये सार्थक शिप है जिसको अभी जो है इंडक्ट किया गया है अगर बात की जाए इंडियन कोस्ट गार्ड में। नेक्स्ट है सिक्स्थ क्वेश्चन, हाल ही में किसने एक पुस्तक लिखी है जिसका टाइटल क्या है, एम्स में एक जंग लड़ते हुए। ये पुस्तक है रमेश निशंक पोखरियाल की, जो अगर बात किया पूर्व शिक्षा मंत्री थे भारत के। जब वो शिक्षा मंत्री थे ना उस दौरान उनको कोविड हो गया था और एम्स में वो काफ़ी लंबे समय तक भर्ती रहे थे। उस उनके बाद जो है उनकी स्वास्थ्य हालत भी ठीक नहीं रही, तो उनको जो है शिक्षा मंत्री से भी हटा लिया गया, मतलब कैबिनेट से ही ओवरऑल बाहर कर दिया। तो अभी उन्होंने उसी कहानी पर एक पुस्तक लिखी है, एम्स में एक जंग लड़ते हुए। ये पुस्तक रमेश निशंक पोखरियाल की है। हाल ही में वो पीएम से भी मिले थे, सो इसलिए थोड़ी सी चर्चा में है। एम्स में एक जंग लड़ते हुए ये पुस्तक रिसेंट में रमेश निशंक पोखरियाल के बारे में याद रखना है। अभी शिक्षा मंत्री कौन है? धर्मेंद्र प्रधान जो है वो है एजुकेशन मिनिस्टर। सातवां क्वेश्चन है, किस देश के ऑलराउंडर क्रिकेटर हैं रेयान टेन डोशेट, इन्होंने संन्यास की घोषणा की है। शॉर्ट नाम यही याद रख सकते हैं, रेयान टेन। तो रेयान टेन जो है नीदरलैंड के खिलाड़ी थे, 41 एज के थे एंड इन्होंने हाल ही में संन्यास की घोषणा की जब इन्होंने इनकी टीम जो है नामीबिया के खिलाफ जो है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में हार गई। ये सुपर ट्वेल्व के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाए। उसके बाद उन्होंने जो है संन्यास की घोषणा कर दी है मात्र इकतालीस वर्ष की उम्र में। बहुत बड़ी उम्र है क्रिकेट के लिहाज से। ये थे रेयान टेन जो कि नीदरलैंड के खिलाड़ी थे। नीदरलैंड के बारे में आपको क्या याद रखना है, ये एक यूरोपियन कंट्री है जिसकी कैपिटल मिलेगी एम्स्टर्डम। तो एम्स्टर्डम जो है कैपिटल मिलेगी आपको। साथ में यहाँ का जो द हेग सिटी है ना, बहुत ही फेमस है द हेग सिटी. यहाँ पर आपको इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस मिलेगा, आईसीजे। तो ये इसलिए थोड़ा सा याद रखना। नीदरलैंड के प्राइम मिनिस्टर कौन है? मार्क रूट जो है ना, मार्क रूट ये नीदरलैंड के प्रेजेंट टाइम में प्राइम मिनिस्टर हैं, तो इनका नाम भी थोड़ा सा याद रखिएगा। नेक्स्ट है आठवां क्वेश्चन। आठवां क्वेश्चन है, विश्व मौसम विज्ञान संगठन ने जारी किया state of the climate in Asia. तो एशिया के क्लाइमेट पर हाल ही में उन्होंने रिपोर्ट जारी की है। कुछ दिन पहले आपको याद होगा अफ्रीका पर ऐसी ही एक रिपोर्ट बनाई थी जिसमें अफ्रीका की अगर बात की जाए मतलब बहुत ही चिंता की थी कि 2040 तक अफ्रीका के ऑलमोस्ट सभी ग्लेशियर कम ही हैं, लेकिन जितने भी हैं सभी ग्लेशियर पिघल जाएंगे, ऐसी बड़ी रिपोर्ट जताई थी इन्होंने। और अभी इन्होंने एशिया पर भी एक रिपोर्ट जारी की है, अभी मैं आपको बताऊंगा इस रिपोर्ट के बारे में। पहले जान लीजिए ये है कौन सी बला जो ऐसी रिपोर्ट जारी करता है, विश्व मौसम विज्ञान संगठन। 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। मौसम विज्ञान से संबंधित सारे के सारे फैक्ट्स डेटा ये जो है रिलीज करती हैं। हेडक्वार्टर्स का मिलेंगे जेनेवा में, हेडक्वार्टर्स मिलेंगे इन द स्विट्जरलैंड. सो जेनेवा में इसके हेडक्वार्टर्स मिलेंगे विश्व मौसम विज्ञान संगठन के बारे में। एंड अब बात करते हैं इस रिपोर्ट के बारे में क्या क्या पॉइंट्स हैं। तो 2020 जो है एशिया को रिकॉर्ड अपने जो है सबसे गर्म वर्ष का सामना करना पड़ा। तो इसके अकॉर्डिंग जो है 2020 जो ईयर्स था वो एशिया के लिए सबसे गर्म वर्ष के रूप में साबित हुआ था अभी तक। हालांकि ये रिकॉर्ड्स आने वाले लगभग हर साल में टूटते ही है, इस साल ये सबसे गर्म रहा क्योंकि क्लाइमेट चेंज का असर हर साल बढ़ता है, ये मान के चलिए।
2020 में एशिया में बाढ़ और तूफान से 50 मिलियन लोगों को अफेक्ट किया, जिसमें 5000 लोग मारे गए थे। 2020 में 50 मिलियन लोगों को अफेक्ट किया बाढ़ एंड तूफान ने। ये एक कॉमन प्रॉब्लम हो चुकी है जो कि लगभग एशिया में जो है, आपको पता है वो पिछले साल चाइना में बहुत बड़ी बाढ़ आई थी, इंडिया में भी आई थी, ये बहुत सारे एंड ऑलमोस्ट हर कंट्री में आती है। चीन को इससे 238 अरब डॉलर का नुकसान हुआ है चीन की इकोनॉमी को। एंड क्लाइमेट चेंज जो है ना, आप लोग ऐसे समझते हैं ना कि सिर्फ पर्यावरण पर इफेक्ट होता है, पर्यावरण के कारण बहुत सारी चीज़ों में बदलाव होते हैं, इकोनॉमी पर बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है। चाइना को 238 अरब डॉलर का नुकसान हुआ है, भारत को 87 अरब डॉलर का सामना हुआ है। इंडिया चाइना का याद रखना। बाकी जापान को भी 83, साउथ कोरिया को 24 अरब डॉलर का नुकसान हुआ है। अब आप लोग सोचेंगे और देशों को नहीं हुआ, और देशों की इकोनॉमी बहुत कम है, उनको भी उनके रेशियो के हिसाब से जो है उनको भी नुकसान हुआ है, लेकिन ये आपको थोड़ा सा याद रखना है, ठीक है जी। अब ये थे सभी के सभी आठ क्वेश्चन। जी ट्वेंटी वाला वीडियो जरूर से देख लेना, आपको काफ़ी कुछ नॉलेज सीखने को मिलेगा। आज का क्वेश्चन ये है कि अग्नि फाइव मिसाइल के बारे में कल के वीडियो में मैंने आपको बताया था, अभी इसको रिसेंटली कहाँ से लॉन्च किया है एंड इसका निर्माण किसने किया, इसकी कितनी रेंज है, तो ये सब कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।